साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री current affairs, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे उससे संबंधित अगर कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए आगे बढ़ते हैं और अपने सेशन की बात करते हैं कि आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। टुडे सेशन की बात करते हैं। सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कि कल हमने जो करंट अफेयर कराई है उसमें से तीन प्रश्न आपसे रैंडमली पूछे जाएंगे और आपको खुद अपने आप को ये चेक करना है कि कल वाली करंट अफेयर आपको याद है या फिर नहीं याद है। उसके बाद में Today Current Affairs, यानी कि आज की महत्वपूर्ण करंट अफेयर जितने भी प्रश्न बन रहे होंगे उन सारे करंट अफेयर के प्रश्नों के बारे में डिटेल में जानकारी देते हुए आगे बढ़ेंगे। उसके बाद में मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। उसके बाद में सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है आपकी static gk के प्रश्न हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो static gk के प्रश्नों को कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे। उसके बाद में करंट अफेयर अवार्ड, यानी कि डेली हम यहाँ पर एक अवार्ड को डिस्कस करते हैं और आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020। उसके बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे, कब प्रारंभ हुआ, अभी हाल ही में किसे दिया गया है, कितनी राशि दी जाती है, अब तक कितने खेलों में कितने लोगों को दिया जा चुका है, सारी जानकारी डिटेल में आपको देने वाले हैं। उसके बाद में होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि डेली हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, उसका जवाब जो भी लोग देते हैं उनका नाम स्क्रीनशॉट के साथ में आपको यहाँ पर वीडियो के लास्ट में दिखाई देता है। उसके बाद में टुडे होमवर्क, यानी कि आज भी हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी देखने को मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं रिवीजन वाले प्रश्नों से। आइए देखते हैं रिवीजन का पहला प्रश्न। किस राज्य सरकार ने बच्चों को मुफ्त किट वितरण योजना चालू की है? ऑप्शन ए है राजस्थान, ऑप्शन बी है Kerala, option C Bihar, option D Paschim Bengal. चलिए आंसर देख लेते हैं। तो सही आंसर बी, यानी कि केरल राज्य सरकार ने अभी हाल ही में बच्चों के लिए मुफ्त किट वितरण योजना शुरू की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अमेजन के सीईओ ने अभी हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। अमेजन के सीईओ अब तक कौन थे? जेफ बेजोस, सुंदर पिचाई, एंडी जेसी या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि जेफ बेजोस अभी तक अमेजन के सीईओ थे, अभी हाल ही में इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो सर नए सीईओ कौन बन गए हैं? नए सीईओ एंडी जेसी को बनाया गया है। बाकी इस प्रश्न के बारे में कल वाली वीडियो में हमने आपको पूरी जानकारी दी थी, कब अमेजन की स्थापना हुई थी, कितना इनका इनकम है, ये सारी चीज़ें हम कल वाले वीडियो आपको बता चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए ये होगा रिवीजन का लास्ट प्रश्न। तो कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की तीसरी महिला कौन बन जाएंगी? संचिता रायजादा, शिरीषा बांदला, भावना कंठ या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है बी, यानी कि शिरीषा बांदला यहाँ पर तीसरी ऐसी महिला बन जाएंगी जो भारतीय मूल की होंगी और अंतरिक्ष में जाएंगी। चलिए ये आपका रिवीजन संपन्न होता है और यहाँ से शुरू करते हैं हम 7 जुलाई 2021 Today Current Affairs. आइए देखते हैं पहला प्रश्न।
तो पहला प्रश्न है, नवनिर्मित राज्यपालों की सूची में कौन सा जोड़ा गलत है? जैसा कि आपको पता है, अभी हाल ही में महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा यहाँ पर कुछ राज्यों के राज्यपालों को चेंज किया गया है, कुछ का नया अपॉइंटमेंट किया गया है। तो यहाँ पर यही आपसे पूछा जा रहा है, राज्य और राज्यपालों के जोड़े में से कौन सा जोड़ा यहाँ पर गलत है? ऑप्शन ए है कर्नाटक थावरचंद गहलोत, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश आनंदीबेन पटेल, ऑप्शन सी है हरियाणा बंडारू दत्तात्रेय, ऑप्शन डी है त्रिपुरा सत्यदेव नारायण आर्य। तो कौन सा जोड़ा इसमें से गलत है? चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि मध्य प्रदेश आनंदीबेन पटेल, ये जोड़ा गलत है, यानी कि मध्य प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल नहीं है। तो सर मध्य प्रदेश की राज्यपाल कौन है और कौन-कौन से राज्यों के राज्यपालों को यहाँ पर नवनिर्मित मतलब चेंज किया गया है, आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। देखिए, तो भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने आठ राज्यों के लिए नए राज्यपाल नियुक्त किए हैं। कौन-कौन से वो राज्य हैं देखिए, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, गोवा, त्रिपुरा, झारखंड, मिजोरम, हिमाचल प्रदेश सहित राज्यों के लिए नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं इन आठ राज्यों में। ठीक है, वर्तमान में राज्यपालों में से कुछ को नए राज्यपालों में, नए राज्यों में स्थानांतरित कर दिया गया है और कुछ अन्य में नई नियुक्ति की, की गई, यानी कि कुछ का तो ट्रांसफर कर दिया है और कुछ में नए नए यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं। अपना प्रश्न था मध्य प्रदेश का, तो आइए मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। तो मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल को जो है मध्य प्रदेश का नया राज्यपाल बनाया है। अब तक कौन कार्यभार संभाल रहा था? तो आनंदीबेन पटेल अभी तक मध्य प्रदेश का कार्यभार संभाल रही थी, अतिरिक्त कार्यभार था इनके पास में। वैसे ये वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं कौन? आनंदीबेन पटेल अतिरिक्त कार्यभार मध्य प्रदेश का संभाल रही थी। अब यहाँ पर मध्य प्रदेश के लिए नए राज्यपाल नियुक्त कर दिए गए हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। ठीक है, याद रखिएगा इनका नाम। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, देखिए, केंद्रीय आयुष मंत्री श्री किरण रिजिजू द्वारा आयुष सेक्टर में कितने पोर्टल यहां पर लॉन्च किए गए हैं अभी हाल ही में? ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है सात। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि पांच नए पोर्टल यहां पर लॉन्च किए गए हैं MPPSC के लिए। जो ई कॉमर्स और ई गवर्नेंस के प्रश्न बनते हैं उसके उस प्रश्नों को यहां पर लिया जा सकता है, क्योंकि ये आपका MPPSC का पोर्शन बन सकता है। ठीक है, चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं कौन कौन से वो पांच पोर्टल हैं। देखिए, केंद्रीय आयुष मंत्री श्री किरण रिजिजू द्वारा 5 जुलाई 2021 को एक ऑनलाइन कार्यक्रम में आयुष क्षेत्र के पांच पोर्टल लॉन्च किए गए हैं और चार प्रकाशन जारी किए गए हैं। सर पांच पोर्टल कौन-कौन से हैं तो देख लीजिए। मंत्री ने अमर, आरएमआईएस, सही और ई मेघा पोर्टल के साथ आयुर्वेदिक डेटा सेट से संबंधित सीटीआरआई पोर्टल को भी लॉन्च किया है। तो ये पांच पोर्टल यहाँ पर लॉन्च किए गए हैं, याद रखिएगा। उन्होंने भारत की पारंपरिक भारतीय चिकित्सा प्रणाली से संबंधित चार प्रकाशन भी जारी किए हैं, यानी आयुर्वेद से संबंधित चार प्रकाशन भी जारी किए हैं, पांच पोर्टल जारी किए हैं। हमारे केंद्रीय आयुष मंत्री कौन है? तो श्री किरण रिजिजू जो हैं वो हमारे केंद्रीय आयुष मंत्री हैं, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं।
श्रीनगर में गोल्फ प्रशिक्षण अकादमी का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? जी सी मुर्मू, मनोज सिन्हा, एम वेंकैया नायडू या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि मनोज सिन्हा के द्वारा श्रीनगर में गोल्फ प्रशिक्षण अकादमी का शुभारंभ किया गया है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं, देखिए। तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने 5 जुलाई 2021 को श्रीनगर में कश्मीर गोल्फ क्लब में गोल्फ प्रशिक्षण अकादमी का शुभारंभ किया है। कहां पर? तो जम्मू कश्मीर के कश्मीर गोल्फ क्लब में यहां पर गोल्फ अकादमी का शुभारंभ उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के द्वारा किया गया है। इस पहल का उद्देश्य जम्मू और कश्मीर में खेल पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देना है और मजबूत प्रयासों को जारी रखना है। जैसा कि आपको पता है, जम्मू कश्मीर अब यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारत से पूरी तरह से जुड़ चुका है। तो जो भी यहाँ पर विशेषताएं हैं, जो भी यहाँ पर नए नए इनिशिएट लॉन्च किए जा रहे हैं जम्मू कश्मीर में, विशेष रूप से आपको ध्यान देना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से जम्मू कश्मीर और लद्दाख से आपकी परीक्षाओं में प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। देखिए, इसमें प्रख्यात कुछ प्र-, इसमें कुछ प्रख्यात जो है कोच वगैरह आएंगे और प्रशिक्षण देंगे। और पहले बैच की शुरुआत विश्व प्रसिद्ध खिलाड़ी भारतीय टीम के कोच अमनदीप जोहल कर रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, अमनदीप जोहल जो गोल्फ गोल्फ के यहाँ पर खेलते हैं भारत की तरफ से, उनके द्वारा यहाँ पर पहली कोचिंग स्टार्ट कर दी गई है। कहाँ पर? जम्मू एंड कश्मीर में। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो देखिए, दरबार मूव परंपरा का संबंध किस राज्य से है? जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या फिर उत्तराखंड। तो कहाँ पर प्रसिद्ध है दरबार मूव जो है परंपरा? आइए आंसर देखते हैं, पूरी जानकारी भी आपको देंगे। सही आंसर है ए, यानी कि जम्मू कश्मीर से संबंधित है दरबार मूव परंपरा। सर ये नाम तो पता चल गया, मगर ये दरबार मूव, दरबार मूव परंपरा होती क्या है सर, इसके बारे में बता दीजिए। तो चलिए इसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। देखिए, तो दरबार मूव परंपरा का संबंध जम्मू कश्मीर से है। जम्मू और कश्मीर के बीच दरबार मूव कहे जाने वाले राजधानियों को स्थानांतरित करने की द्विवार्षिक परंपरा 30 जून 2021 को समाप्त कर दी गई है। अभी तक जैसा कि आपको पता है क्या हुआ करता था, ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर को बनाया गया था, तो मतलब कि राजधानियों का परिवर्तन चलता रहता था, ठीक है। ट्रकों में भर भर के पूरी जानकारी जितनी भी फाइल वगैरह है वो ले जा, ले जा करके श्रीनगर पहुँचाई जाती थी, फिर जम्मू लाई जाती, फिर श्रीनगर, ऐसे करते थे। तो इससे क्या होता था, बहुत ज़्यादा खर्चा आता था और कोविड के दौरान तो ऐसा करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया, इसलिए 30 जून 2021 को इस परंपरा को समाप्त कर दिया गया। देखिए, श्रीनगर और जम्मू के राजमार्गों पर ट्रकों में लगभग 100 पेजों वाली फाइलों के ढेर को स्थानांतरित करके राजधानी स्थानांतरित करने की एक सौ उनचास वर्ष पुरानी परंपरा को रोक दिया गया है। अब ये परंपरा इतनी पुरानी थी, इसको रोक दिया गया है। एक सौ उनचास वर्ष पुरानी ये परंपरा थी, तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा क्योंकि ये जम्मू कश्मीर से संबंधित है ना, और जम्मू कश्मीर और लद्दाख, इसको आपको फोकस में रखना है। यहाँ से प्रश्न जरूर बनेंगे क्योंकि अभी हाल ही में एनटीपीसी 2020 में हर एक सेट में जम्मू कश्मीर से संबंधित प्रश्न आया ही आया है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख से संबंधित एक प्रश्न जरूर देखने को मिला एनटीपीसी 2020 में, तो आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से भी अति महत्वपूर्ण है। आइए आगे बढ़ते हैं।
देखिए, तो कोविड गुरुकुल किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया एक वीडियो श्रृंखला है? शिक्षा मंत्रालय, आयुष मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर सी, यानी कि स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा कोविड गुरुकुल नाम से यहाँ पर एक वीडियो श्रृंखला जारी की गई है। सर ये वीडियो श्रृंखला क्या है, आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए, तो स्वास्थ्य मंत्रालय ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक सूचनात्मक वीडियो श्रृंखला कोविड गुरुकुल लॉन्च की है। इसका उद्देश्य कोविड नाइन्टीन महामारी और इसके टीकाकरण कार्यक्रम पर प्रमाणिक जानकारी का प्रसार करना है। इस पर क्या होगा कि कोविड नाइन्टीन से संबंधित जो ऑथेंटिक जानकारी है वो प्रदान की जाएगी। वैक्सीनेशन से कोई परेशानी नहीं होती है वो आपको जानकारी दी जाएगी। साथ ही साथ में टीकाकरण कार्यक्रम पर प्रमाणिक जानकारी का प्रसार करना भी है, यानी कि टीकाकरण से लोगों में बहुत डर बैठ गया है, जो फीवर वगैरह होता है उससे लगता है लोगों को कि टीके की वजह से फीवर हो रहा है। कुछ में लो, कुछ लोगों को यहाँ पर लग रहा है कि मतलब कि जो भी परेशानी स्वास्थ्य से संबंधित ज़्यादा परेशानी आएगी अगर टीकाकरण करवा लेंगे, तो उन सब के बारे में ऑथेंटिक जानकारी इस वीडियो श्रृंखला में दी जाएगी। प्रमुख सार्वजनिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ निर्माता, डॉक्टर, वैज्ञानिक और स्वास्थ्य पेशेवर भाग लेंगे और लोगों को कोविड के उचित व्यवहार के प्रति संवेदनशील बनाने में यहाँ पर मदद करेंगे इस वीडियो श्रृंखला में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, टोक्यो ओलंपिक में भारत की ध्वजवाहक कौन होंगी? याद रखिएगा, यहाँ पर प्रश्न को गौर से पढ़िएगा। टोक्यो ओलंपिक की बात की जा रही है और भारत की ध्वजवाहक कौन होंगी जो उद्घाटन समारोह होगा उसकी। ऑप्शन ए है MC Mary Kom, option B है मनप्रीत सिंह, ऑप्शन सी है बी और सी दोनों, ऑप्शन डी है मरियप्पन थंगावेलु। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि बी और सी दोनों, एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह दोनों लोग यहाँ पर ध्वजवाहक होंगे। पहली बार ऐसा हो रहा है जब उद्घाटन समारोह में दो लोग यहाँ पर ध्वजवाहक का कार्य निभाएंगे। देखिए, तो बॉक्सर एमसी मैरी कॉम और पुरुष हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह टोक्यो ओलंपिक के लिए उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक होंगे। तो दोनों खिलाड़ियों के नाम आपको याद रखने हैं, किस खेल से संबंधित है ये भी आपको याद रखना है। 8 अगस्त 2021 को समापन समारोह में बजरंग पूनिया ध्वजवाहक होंगे। देखिए, दो तरह के ध्वजवाहक होते हैं, एक होते हैं उद्घाटन समारोह में, उद्घाटन समारोह में कौन है? एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। और जो आपका अंत में एक और जो आपका वो समापन होता है, समारोह समापन, तो उसमें कौन होगा? उसमें बजरंग पूनिया जो कि एक पहलवान है, भारत की तरफ से ध्वजारोहण का कार्य करेंगे। देखिए, पहली बार भारत में लिंग समानता को सुनिश्चित करने के लिए आगामी टोक्यो खेलों में दो ध्वजवाहक, एक पुरुष और एक महिला शामिल है। तो पहली बार ऐसा हो रहा है, इसलिए दोनों खिलाड़ियों का नाम याद रखना है और किस टोक्यो ओलंपिक खेलों में ये हो रहा है तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, तो यहाँ से शुरू होता है आपका 7 जुलाई 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। उसके साथ साथ मैं आपको बता दें कि आप हमारे इस पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ऐप पर जाइए, सर्च कीजिए Success Junction, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल देखने को मिल जाएगा। वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए चैनल को और पुरानी सारी वीडियो, सारे पीडीएफ और प्रैक्टिस सेट के सारे पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एमपीजी के पहला प्रश्न। मध्य प्रदेश का पहला national institute of mental health and research centre किस जिले में बनाया गया है?
ऑप्शन ए है सतना, सीहोर, रतलाम, विदिशा। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी यानी कि सीहोर में मध्य प्रदेश का पहला national institute of mental health and research centre स्थापित किया जाएगा। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं, देख लीजिए। तो केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं समाज कल्याण मंत्री थावरचंद गहलोत ने कहा है कि सीहोर जिले में national institute of mental health and research centre बनाया जाएगा। एक स्टैटिक का प्रश्न महत्वपूर्ण क्लियर हो रहा है यहाँ से। केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं समाज कल्याण मंत्री कौन है? थावरचंद गहलोत हैं। और अभी हम पढ़ करके आए हैं थावरचंद गहलोत को कर्नाटक का राज्यपाल बना दिया गया है, ये भी आपको याद रखना है। मेंटल हॉस्पिटल की लागत 180 करोड़ रुपए आएगी। इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार ने 25 एकड़ भूमि भी उपलब्ध करा दी है। गहलोत ने बताया है कि ग्वालियर में 170 करोड़ की लागत से दिव्यांग खेल परिषद भी यहाँ पर बनाया जा रहा है, ये भी आपको याद रखना है, जो कि ग्वालियर वाला प्रश्न आपके सामने आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। किस जिले के बारंगा को शत प्रतिशत सौर ऊर्जा का उपयोग करने वाला ग्राम बनाया जाएगा? यानी कि बारंगा जो है वो किस जिले में स्थित है, यह आपसे पूछा जा रहा है। इंदौर, हरदा, रतलाम, विदिशा। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी यानी कि हरदा में स्थित होगा बारंगा, जिसको शत प्रतिशत सौर ऊर्जा का उपयोग करने वाला ग्राम बनाया जाएगा। ठीक है, आइए इसके बारे में कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो कृषि कल्याण तथा कृषि विकास मंत्री श्री कमल पटेल ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए आयोजित संगोष्ठी को संबोधित करते हुए हरदा जिले के वारंगा को शत प्रतिशत सौर ऊर्जा का उपयोग करने वाला ग्राम बनाने का संकल्प दिलाया है। ठीक है, तो यहाँ से भी आपका प्रश्न क्लियर हो रहा है। कृषि कल्याण तथा कृषि विकास मंत्री कौन है? तो श्री कमल पटेल मध्य प्रदेश कृषि विकास मंत्री हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, केंद्रीय कृषि विकास मंत्री कौन है? तो याद रखिएगा नरेंद्र सिंह तोमर केंद्रीय कृषि विकास मंत्री हैं, ये भी आपको याद रखना है। देखिए, उन्होंने खिरकिया विकास खंड के किसानों को अधिक से अधिक सोलर पंप लगाने हेतु तो प्रेरित किया है, ये भी आप याद रखिएगा। और एक प्रश्न यहाँ पर बार-बार हम आपको करा देते हैं कि सबसे मतलब विश्व का सबसे बड़ा सोलर वृक्ष कहाँ पर लगाया गया है? तो याद रखिएगा पश्चिम बंगाल के दुर्गापुरा में विश्व का सबसे बड़ा सोलर वृक्ष लगाया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में बाल सखा अभिनव योजना किस राज्य में लागू की गई है? राजस्थान, बिहार, जम्मू कश्मीर या फिर मध्य प्रदेश? आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है डी यानी कि मध्य प्रदेश में बाल सखा अभिनव योजना शुरू की गई है। कुछ जानकारी आपको देते हैं, देखिए। तो वन मंत्री कुंवर विजय शाह ने कहा है कि बाघ एवं अन्य वन्य जीव प्राणी संरक्षण के प्रति वन्य प्रेमी और आम नागरिकों में जागरूकता लाने के मकसद से बाल सखा अभियान योजना मध्य प्रदेश में लागू की जा रही है। तो याद रखिएगा, वन मंत्री कौन है मध्य प्रदेश के? तो कुंवर विजय शाह, विजय शाह जो है वो वन मंत्री वन मंत्री है। ठीक है, वन विभाग की Madhya Pradesh tiger foundation society द्वारा टी शर्ट पर छात्र छात्राओं की पेंटिंग प्रतियोगिता आयोजित कराई जा रही है। वन मंत्री डॉक्टर शाह ने बताया कि टाइगर फाउंडेशन सोसाइटी द्वारा प्रतिभागी छात्र छात्राओं को 4000 से अधिक टी शर्ट उपलब्ध कराई जाएगी, जिनको पहन करके वो वन के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए जगह जगह जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ से शुरुआत होती है आपकी static gk की छुपा रुस्तम क्लास। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण, बार बार पूछे गए static gk के प्रश्नों को। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण किस वंश ने कराया था? हैहय वंश, गंग वंश, कुषाण वंश, चंदेल वंश। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि गंग वंश के राजाओं के द्वारा कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण कराया गया था। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो कोणार्क सूर्य मंदिर गंग वंश के शासकों के द्वारा करवाया गया इसका निर्माण इसका निर्माण नरसिंह देव प्रथम के द्वारा करवाया गया था। इसे ब्लैक पैगोडा भी कहते हैं। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी है, याद रखिएगा। उड़ीसा में आपका स्थित है कोणार्क सूर्य मंदिर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। सत्रिया लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए है Assam, option B Rajasthan, option C Paschim Bengal, option D Kerala. चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि असम से संबंधित है सत्रिया लोक नृत्य। कुछ जानकारी आपको देते हैं असम के बारे में। तो सत्रिया लोक नृत्य असम राज्य से संबंधित है। असम में क्या क्या है? तो कामाख्या देवी का मंदिर है, जहां पर अंबुबाची मेला लगता है, ठीक है, जिसे अभी हाल ही में कोविड की वजह से रद्द कर दिया गया है। तो अम्बु अंबुबाची मेला बहुत प्राचीन मेला था जो अभी तक लगातार लगता हुआ आ रहा था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से अंबुबाची मेला को स्थगित कर दिया गया है। याद रखिएगा कहाँ पर लगता है? तो असम के कामाख्या देवी मंदिर में लगता है अंबुबाची मेला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ पर दिया जाता है? दो जगह पर नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, स्टॉकहोम, ओस्लो में। ठीक है, तो शांति का कहाँ पर दिया जाता है यह आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन है Stockholm, option B Oslo, option C Moscow, option C Colombo. चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि ओस्लो में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। देखिए तो नोबेल पुरस्कार की स्थापना की बात कर लेते हैं तो 10 दिसंबर 1901 में नोबेल पुरस्कार की स्थापना की गई थी। नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं, ये भी याद रखिएगा। एनटीपीसी में पूछा गया कि नोबेल पुरस्कार किन क्षेत्रों में दिए जाते हैं, कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं, तो छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। पांच पुरस्कार तो आपके स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, जबकि जो शांति का नोबेल पुरस्कार होता है उसे नॉर्वे की नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है, शांति का जो नोबेल पुरस्कार होता है। ठीक है, याद रखिएगा, सही आंसर बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो अगला सेगमेंट है यहाँ पर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। डेली हम एक खेल एक पुरस्कार यहाँ पर डिस्कस करते हैं, तो यहाँ पर आ गया है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। कल हमने डिस्कस किया था सड़सठ सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2020, उसको भी आप देख लीजिएगा कल वाली वीडियो में। आइए देखते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। इस पुरस्कार को उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में स्थापित किया गया था। पहले यह पुरस्कार विगत एक वर्षों के प्रदर्शन के आधार पर दिया जाता था, मतलब कि एक वर्ष में जितना अच्छा आपका प्रदर्शन हुआ होता था उसके आधार पर दिया जाता था उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से अब तक। लेकिन 2014 में चयन समिति के द्वारा इसे विगत चार वर्षों के प्रदर्शन के आधार पर दिया जाने लगा। यानी कि यहाँ पर 2014 में एक समिति बनाई गई और डिस्कस किया गया और बोला गया कि 2014 से जो आप विगत चार वर्षों में जितना अच्छा प्रदर्शन किया होगा आपने, उसके आधार पर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार आपको दिया जाएगा। ठीक है, पुरस्कार में क्या क्या मिलता है? देखिए, पुरस्कार स्वरूप 25 लाख रुपए, एक पदक एक प्रमाण पत्र यहाँ पर दिया जाता है। इसी बार हाल ही में यहाँ पर इस राशि को बढ़ा करके 25 लाख कर दिया गया 2020 वाले पुरस्कार में, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में प्रथम पुरस्कार ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद को दिया गया था, जो शतरंज से संबंधित है, ठीक है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब तक कुल 15 खेलों में 43 लोगों को यह पुरस्कार प्रदान किया जा चुका है। ये बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर आपका फैक्ट बनेगा। 15 खेलों में 43 लोगों को अब तक ये पुरस्कार दिया जा चुका है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020। अभी हाल ही में 2020 के लिए 5 खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया गया है। कौन-कौन है वो देखिए, रोहित शर्मा, मरियप्पन थंगावेलु, मानिका बत्रा, विनेश फोगाट, रानी रामपाल। इन 5 लोगों को अभी हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 दिया गया है और 2021 के लिए नॉमिनेशन यहाँ पर चालू हो चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सेगमेंट है कल के प्रश्न। कल हमने आपसे पूछा था कि राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा कितने लोगों को यहाँ पर नामांकित किया जा सकता है। सही आंसर है 12 सदस्यों को नामांकित किया जा सकता है। आइए देखते हैं किस किस ने सही जानकारी दी है। तो सबसे पहले अंतिमा तिवारी ने यहाँ पर बहुत अच्छी जानकारी दी है, किस क्षेत्र से जो है नियुक्त किए जा सकते हैं वो भी इन्होंने बताया है। विज्ञान के विज्ञान के क्षेत्र में हो, साहित्य, कला और विज्ञान तीनों क्षेत्र से यहाँ पर जो है नियुक्त किए जा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद अंतिमा तिवारी जी। लवली तिवारी ने काफ़ी अच्छी यहाँ पर जानकारी दी है और ये भी बताया 12 और काउंसिल ऑफ स्टेट की संख्या कितनी है, 250 से अधिक नहीं हो सकते हैं। इन्होंने बहुत अच्छी जानकारी दी है, जरूर पढ़िएगा इनका कमेंट। उसके बाद में प्रमीला प्रजापति ने बताया है 12 लोगों को, पूनम रजक ने 12 लोगों को बताया है, नॉलेज जंक्शन ने बताया है 12 लोगों को, हरीश बाबू ने 12 बताया है, ऊषा मार्सकोले ने काफ़ी अच्छी यहाँ पर जानकारी दी है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सचिन पारासर ने बारह लोगों को बताया है, राधेश्याम शुक्ला ने बारह लोगों को बताया है, आरती लोधी ने बारह लोगों को बताया है, पी के शुक्ला ने बारह सदस्यों को बताया है। उसके बाद स्वाति दिहरिया ने बारह लोगों को बताया है। स्वाति देवरिया का कहना है कि sir MP unit first MCQ करा दीजिए, आई रिक्वेस्ट यू. बिल्कुल हम एमपी के जो प्रश्न हैं अभी हाल ही में हम लेकर के आने वाले हैं, देखिएगा आज दोपहर में आपको एमपी के प्रश्न भी देखने को मिल जाएंगे जो महत्वपूर्ण यहाँ पर करंट अफेयर के प्रश्न होते हैं, ठीक है ना। चलिए एमपी की जो फर्स्ट यूनिट है जो हिस्ट्री से संबंधित है उसको भी हम लेकर के आने वाले हैं, परेशान मत होइए, आगे बढ़ते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को कमेंट करने के लिए। एक दूसरे के कमेंट जरूर पढ़ा कीजिए क्योंकि यहाँ से आपको यूनिक जानकारी मिलती है। आज का प्रश्न है जिसे कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस घटना के बाद नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी, ठीक है। तो बहुत बड़ा नरसंहार था और प्रसिद्ध भी है यह नरसंहार। तो उस नरसंहार के बाद में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी। कौन सा नरसंहार है वो, यही आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। बाकी आपको बता दें डेली दोपहर में साढ़े बारह एक बजे के समथिंग हम आपके लिए MPPSC वालों के लिए प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं, तो जरूर ज्वाइन कीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए जैसा हमने आपको बताया हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर लिंक से नहीं पहुंच पाते हैं तो आप ऐप पर जाकर के सर्च कीजिए Success Junction, वहां पर आपको हमारा जो है चैनल देखने को मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन करके सारे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए क्योंकि डेली हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो और प्रैक्टिस सेट लेकर के आते रहते हैं। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।